यह थो हटे विदियो में गाहिबेस का दूत कम हो गया है तो अपनी गाहिबेस का दूत कम होने के कारन मित्रो अपनी यह वी एक कारण होता है आपने पस े पेट में कीड़े पर जाते हैं अपने पस्वों की डी वर्मिंग बराबर हो नहीं पाती है इसलिए मित्रों अपने पस्वों के हर तीन मेने में डी वर्मिंग जरूर करे कीड़े मानने की दवई आए जरूर दे क्योंकि अपने पस्वों को हर तीन मेने में कीड़े मानने की दवई दोगे तो अपना पसु दानाचारा बहुती अच्छी तरीके से खाएगा और बहुती अच्छी तरीके से पहुचेगा दूद कम होने का कारण मित्रो एक ये भी होता है कि अपन उन्रे पसु डी वर्मिंग नहीं अपन कर पाते हैं चलो तो मित्रो ये वीडियो शुरू करते हैं क्योंकि इस वीडियो में बता रहें कि देशी तरीके से अपने पसु का दूद केसे बढ़ाए जाए तो मित्रो बाजार से कच्चा पपिता लेक्या है कम से कम 2 kg का पपिता होना चीए मित्रो कच्चा है कच्चय वस्ता में पपिता लेक्या कर अच्ची तरीके से मित्रो इसे उबाल ले उबालते ही मित्रों इसमें 100 गराम आजवाइन डाले क्योंकि आजवाइन में पाचक तत्व होने के कारण मित्रों ये बहुती असानी से अपना दाना चारा पचा पाएगा और अपने पसों का दूद बढ़ पाएगा इस फार्मुले में दो चीजों की बहुती आवसकता है मित्रों दो चीजों की आवसकता है इस दो किलो का कच्चा पपीता लेकर मित्रों उसे अच्छी तरेके से उबाल ले और उसमें मित्रों 100 गराम आजवाइन डाल दे इसे असानी से अपना पसू खा लेगा यह फर्मूले का यूज मित्रो कम से कम दो से तीन दिन जरूर करें तीन से चार दिन में अपने पसू का दूद अवस्थ से बढ़ेगा मित्रो इस वीडियो में बस इतनी ही जानकारी, नमस्कार मित्रो और हमारे चैनल को लाइक करे, सब्सक्राइब करे और बेल आइकन जरूर दबाए धन्यवाद में